अगर आप चाहते हैं आपकी स्किन ग्लोइंग लगे, हेल्दी लगे, एनर्जेटिक लगे, तो आपको फॉलो करना होगा एक skincareroutine, और जिससे कि आपकी स्किन हो जाएगी हेल्दी एंड एनर्जेटिक और ग्लोइंग हो जाएगी। तो काफ़ी लोग फॉलो भी करते हैं skincareroutine को, लेकिन एक अच्छे प्रोसीजर के साथ नहीं, बस facewash किया एंड उन्हें नहीं पता कि स्टेप बाय स्टेप क्या फॉलो करना चाहिए आपको एक skincare प्रॉपर रूटीन के लिए। और कुछ लोग बहुत अच्छे से skincareroutine करते हैं जिनका कि असर उनके चेहरे पर दिखता भी है कि इनकी स्किन कितनी ज़्यादा हेल्दी है। आपको मेरी स्किन दिख रही होगी कि एक ग्लोइंग और हेल्दी स्किन दिख रही होगी, एनर्जेटिक दिख रही होगी, because मैं फॉलो करती हूँ अपनी एक skincareroutine को। डे केयर रूटीन रहती है, नाइट केयर रूटीन रहती है, तो उस अगर स्टेप बाय स्टेप फॉलो किया जाए एक प्रॉपर रूटीन को, तो आपकी स्किन भी हो सकती है ग्लोइंग, हेल्दी एंड एनर्जेटिक। तो आज मैं आपके साथ अपनी वीडियो के अंदर शेयर करने वाली हूँ step by step skin care routine का, और आपको वन बाय वन बताऊंगी कि आपको क्या चीज़ें पहले लगानी चाहिए और क्या चीज़ आपको उसके बाद लगानी चाहिए। काफ़ी लोग एक प्रोसीजर के साथ skincareroutine नहीं करते तो उनके रिजल्ट्स उनके चेहरे पर नहीं दिखते, जिससे कि बाद में वो कमेंट में कहते हैं मैडम आपने ये बताया था, ये बताया था और ऐसे हमारी स्किन सेम नहीं लग रही है, अच्छी नहीं लग रही, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। तो आज आपको उस चीज़ को फॉलो करना है जैसे मैं आपको बताऊंगी, और आपको विद इन वन वीक उसके रिजल्ट्स आपके फेस पर, आपके चेहरे पर दिखने लग जाएंगे। तो वीडियो को पूरा देखने के बाद अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना एंड कमेंट करके बताना आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। जो लोग मेरे चैनल पर नए आए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना और सब्सक्राइब के साथ जो बेल आइकन दिया गया है उसे भी प्रेस कर देना ताकि आपको मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। एंड तो skincareroutine के लिए जो पहला स्टेप रहता है वो रहता है क्लींजिंग का, आपका फेस क्लीन करने का, और वो आप किसी भी मेथड से कर सकते हो। बहुत सारे मेथड होते हैं। फर्स्ट मेथड आप facewash यूज़ कर सकते हो, अपना कोई भी facewash आप फेस पर लगा के फेस क्लीन कर सकते हो। आप स्क्रबिंग कर सकते हो, या फिर आप घर पर जो कच्चा दूध होता है उससे भी फेस क्लीन कर सकते हो, जो कि सबसे ज़्यादा हेल्पफुल चीज़ है और आपके घर पे मिल भी जाती है आसानी से। और जिनके भी फेस पर कोई भी प्रॉब्लम रहती है किसी facewash को यूज़ करने से, किसी भी क्रीम को लगाने से, तो उनके लिए ये सबसे बेस्ट ऑप्शन है। आप कच्चे दूध से अपना फेस क्लीन कीजिए डेली, आपको अपने फेस के अंदर ग्लोइंग इफेक्ट बहुत जल्दी दिखेगा। तो फर्स्ट स्टेप है फेस क्लीन करने का, आपको facewash करना है, फेस क्लीन करना है। आप वो किसी भी स्टेप से फॉलो कर सकते हैं, जो भी आपको ब्रांड पसंद हो, जो भी आप facewash यूज़ कर सकते हो उससे कर सकते हैं। सेकेंड स्टेप जो है skincareroutine का वो है tonning, और tonning करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जस्ट काफ़ी लोग क्या करते हैं ना, facewash करने के बाद moisturizer लगाया और हो गया उनका routine care, लेकिन ऐसा नहीं है। एक प्रॉपर स्टेप बाय स्टेप चला जाए तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहता है स्किन के लिए, ग्लोइंग स्किन के लिए। तो tonning एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है आपकी skincareroutine का। tonning करने से क्या होता है ना कि आप कोई भी टोनर ले सकते हैं फेस को tonning करने के लिए, लेकिन टोनर करने से जो फ़ायदा होता है वो आपकी स्किन के जो पोर्स हैं वो मिनिमाइज़ हो जाते हैं, आपकी स्किन जो है टाइट हो जाती है, जिससे कि आपकी स्किन हेल्दी लगती है और आपकी स्किन पर जो झुर्रियाँ होती है ना वो बहुत जल्दी से नहीं आती है। वो फ़ायदा बहुत ज़्यादा होता है tonning का, तो इस स्टेप को बिल्कुल भी मिस ना करें। तो tonning एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। तो सेकंड स्टेप हमारा रहता है tonning का, जो बहुत ज़रूरी होता है skincareroutine के लिए। tonning के लिए आप कोई भी ब्रांड ले सकते हैं जो आपको पसंद हो, जो आपके फेस पर सूट करता हो, आपकी स्किन पर सूट करता हो। अगर आपके पास कोई टोनर नहीं भी है तो आप रोज़ वाटर से tonning कर सकते हैं, वो सबसे ज़्यादा बेस्ट है और हर लड़की के पास, हर फीमेल के पास, हर औरत के पास वो मिल जाएगा रोज़ वाटर। तो आप रोज़ वाटर से tonning कर लीजिए, कोई इशू नहीं है, वो भी सबसे ज़्यादा इफ़ेक्टफुल है। एंड tonning के बाद मैं यूज़ करती हूँ लिप स्क्रब का, और ये एक ऑप्शनल स्टेप है, आप चाहो तो इसे स्किप भी कर सकते हो, लेकिन ये भी हमारे फेस का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है लिप्स का, जिससे कि लिप्स आपके काफ़ी ग्लोजी हो जाते हैं, काफ़ी स्मूथ हो जाते हैं, आपके फटे फटे लिप्स नहीं दिखते हैं और लिपस्टिक लगाने के बाद आपकी जो लिप्स के ऊपर शाइन रहती है वो काफ़ी अच्छी हो जाती है। तो ये पार्ट मैं हमेशा यूज़ करती हूँ skincareroutine के लिए। और तो कम से कम एक मिनट की स्क्रबिंग देती हूँ मैं अपने लिप्स पर। एंड इससे क्या होता है ना कि हमारे लिप्स काले भी नहीं पड़ते और पिंक पिंक से लिप्स रहते हैं तो अच्छे लगते हैं। तो थर्ड स्टेप में हम बात करेंगे mouisturizing की। तो हमें थर्ड स्टेप फॉलो करना है mouisturizing का, लेकिन उससे पहले अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है या फिर आप अपना जो ये skincareroutine कर रहे हैं विंटर सेशन में कर रहे हैं, विंटर में कर रहे हैं, तो आपको बीच में एक स्टेप है और ऐड करना है, वो है सीरम का। आप कोई भी फेस सीरम अपने फेस पर अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा ऑयली है, पिंपल्स है आपकी स्किन पर, तो आप इस स्टेप को स्किप कर सकते हैं, आप सीरम को अप्लाई मत कीजिए एंड आप अगले स्टेप की तरफ बढ़िए जो है mouisturizing का। moisturizer आप कोई भी ले सकते हैं। moisturizer से क्या होता है, अगर आपकी स्किन ड्राई है, आपकी स्किन बहुत ज़्यादा रूखी रूखी हो गई है, एनर्जेटिक नहीं लगती बिल्कुल भी, ऐसे हेल्दी नहीं लगती, तो आपकी स्किन नरिश हो जाएगी moisturizer से, आपकी स्किन हाइड्रेट हो जाएगी। आप moisturizer अपनी स्किन के अकॉर्डिंग चूज़ कीजिए। अगर आपकी स्किन पर बहुत ज़्यादा पसीना आता है, स्वेटिंग रहती है, स्किन पर ऑयल प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होता है, तो आपको जो चूज़ करना है moisturizer वो करना है ऑयल फ्री। तो मार्केट के अंदर बहुत सारे ऐसे moisturizer मिल जाते हैं जो ऑयल फ्री होते हैं, तो वो अगर आप फेस पर लगाएंगे तो आपकी स्किन हेल्दी हो जाएगी। लेकिन अगर आपकी स्किन ड्राई है तो कोई भी moisturizer आप यूज़ कर सकते हैं, सभी moisturizer आपकी स्किन पर सूट कर जाएंगे। तो थर्ड स्टेप जो रहता है वो moisturizer का रहता है, लेकिन moisturizer आपको यूज़ करने से पहले मैं आपको एक बता दूं, काफ़ी लोग moisturizer को बहुत गलत तरीके से यूज़ करते हैं।
हाथों पर ऐसे लेके और पूरा हाथों पे ऐसे मसल देते हैं और उसके बाद फेस पर ऐसे गंदे तरीके से लगाते हैं, ऐसे बहुत गंदे तरीके से। तो एक फेस पर कुछ भी अप्लाई करने का एक मेथड होता है भैया, स्किन है, अपनी स्किन से प्यार करो तभी तो वो ग्लोइंग होएगी ना। तो सबसे पहले आपको moisturizer को टैप टैप करके अपने फिंगर से अपने फेस पर लगाना है एंड हल्के हाथों से उसे मसाज करना है और हल्के हाथों से मसाज करने के बाद जस्ट लीव इट, वो आपकी स्किन के अंदर ऑब्जर्व हो जाएगा एंड आफ्टर दैट आपको अगले स्टेप की तरफ बढ़ना है। इस skincareroutine को अप्लाई करने से पहले मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि आपने अगर कोई स्टेप फॉलो किया है तो आपको बीच में दो मिनट रुकना है एंड आफ्टर आपको नेक्स्ट स्टेप की तरफ बढ़ना है। आपको एक स्टेप आपने फेस पर कुछ लगाया, जस्ट आपने सेकंड स्टेप फॉलो कर लिया, कुछ और लगा लिया, तो ऐसा नहीं होता। आपको दो मिनट रुकना है। फर्स्ट स्टेप जो है, फर्स्ट क्रीम जो भी आपने लगाई है वो आपकी स्किन के अंदर ऑब्जर्व हो जाए, वो अपना काम करना शुरू कर दे, तभी आप अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ आगे बढ़ेंगे तो आपकी स्किन के ऊपर उसके जो रिजल्ट्स हैं वो काफ़ी जल्दी दिखेंगे, अदरवाइज़ नहीं दिखेंगे। तो हम बात करते हैं फोर्थ स्टेप की, और फोर्थ स्टेप रहता है Sunscreen का। तो Sunscreen जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। अगर आप एक अच्छी skincareroutine करते हैं और उसके अंदर Sunscreen को आप स्किप कर देते हैं तो कोई फ़ायदा नहीं है आपका जो है skincareroutine करने का। बिकॉज समर हो, विंटर हो, स्प्रिंग सीज़न हो, कोई भी सीज़न हो, कोई भी सीज़न हो, अगर आप अपने फेस पर Sunscreen नहीं लगाते तो आपके फेस पर टैनिंग बहुत जल्दी से हो जाती है और जिससे आपकी स्किन जो है हेल्दी नहीं रहती। आपकी स्किन के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं, पिंपल्स हो जाते हैं, पोर्स ओपन हो जाते हैं, जिससे कि आपकी स्किन ब्लैक भी हो जाती है, टैनिंग हो जाती है, जिससे आपकी स्किन ग्लोइंग नहीं रहती, फ्लॉलेस नहीं लगती। अगर आप एक लड़की हैं, अपनी स्किन के साथ आपको प्यार है, तो एक Sunscreen आपके पास ज़रूर रहनी चाहिए। वो आपकी स्किन के अकॉर्डिंग, आपकी स्किन ऑयली है, ड्राई है, कॉम्बिनेशन है, उस स्किन के अकॉर्डिंग आपके पास एक Sunscreen तो हमेशा रहनी चाहिए, समर, विंटर या एनी सीज़न, जो भी सीज़न रहता है। तो मेन जो आज Sunscreen यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि मेरी स्किन जो है वो थोड़ी ऑयली हो जाती है इस मौसम में, बिकॉज अभी चल रहा है समर और बिल्कुल मिड सेशन चल रहा है जिसमें कि स्वेटिंग थोड़ी ज़्यादा होती है और इसमें जो है स्किन पर, वैसे मेरी स्किन कॉम्बिनेशन है लेकिन इस वेदर में तो ये जो अभी वेदर चल रहा है ना, इस टाइम पे समर्स भी है और रेनी सीज़न भी चल रहा है। तो इस टाइम पे ना हमारी स्किन के अंदर मॉइस्चर बहुत जल्दी से आ जाता है, जिससे कि यहाँ पर ऑयली हो जाता है आपका ये पार्ट एंड ये पार्ट मेरा बहुत जल्दी से ऑयली हो जाता है। जिसके लिए मैं जो Sunscreen यूज़ करती हूँ इन समर्स में, तो मैं यूज़ करती हूँ लोटस हर्बल की सेफ सन, जो कि आती है फिफ्टी फाइव एस पी एफ के साथ। एंड ये जो क्रीम है ये आती है जेल बेस्ड में और ये आपकी स्किन के अंदर काफ़ी जल्दी ऑब्जर्व हो जाती है। आपकी स्किन के ऊपर बहुत ज़्यादा ऐसे स्टिकीपन नहीं लगता और एंड ये काफ़ी light weight gel based sunscreen रहती है, तो ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। तो ऑलमोस्ट मैं अभी समर्स में इसी क्रीम को यूज़ कर रही हूँ। वैसे मैंने बहुत सारी Sunscreen क्रीम का रिव्यू किया है और काफ़ी ज़्यादा बहुत अच्छी भी लगी है मुझे, सबका मैंने रिव्यू किया हुआ है। एंड अभी मैं जो समर सेशन चल रहा है इसमें मैं इसी क्रीम को यूज़ कर रही हूँ, सनसेफ को, और ये मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। इस पार्ट को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, आपको अपने फिंगर की हेल्प से फेस पर डैप डैप करके इसको लगाना है और आपको इसको मसाज नहीं करनी है बहुत ज़्यादा देर तक।
जस्ट आपको इसको सिर्फ फेस पर अप्लाई करना है एंड छोड़ देना है पंद्रह मिनट के लिए। अगर आपको बाहर जाना है, सन रेज में जाना है, तो आपको कम से कम फिफ्टीन मिनट पहले अपने फेस पर जो है Sunscreen अप्लाई करनी पड़ेगी। अगर आप जस्ट लगाते ही बाहर चले गए जहाँ पर सन रेज बहुत ज़्यादा है, तो आपके फेस पर उस Sunscreen को लगाने का कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है। Sunscreen जो रहती है ना, वो आपकी स्किन को यूवीए एंड यूवीबी से प्रोटेक्ट करती है, जिससे कि आपकी स्किन के ऊपर सन रेज की जो हार्मफुल इफेक्ट होते हैं ना, उसका कोई असर नहीं रहता है और एक अच्छी सी लेयर बना देती है आपकी स्किन के ऊपर, जो कि आपकी स्किन के अंदर जाकर किसी भी तरह प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करती है और आपकी स्किन के आउटर पार्ट को भी काफ़ी अच्छे से सिक्योर कर लेती है। आपकी स्किन की बाहरी जो परत होती है उसको बहुत अच्छे से सिक्योर कर लेती है, जिससे कि हमारी स्किन के ऊपर उस हार्मफुल सनरेज का कोई भी बुरा असर नहीं पड़ता है। तो Sunscreen का जो पार्ट होता है ना, उसको बिल्कुल स्किप ना करें। तो ये जो चार स्टेप मैंने आपको बताए हैं समर्स की skincareroutine के लिए, तो ये स्टेप अगर आप फॉलो करेंगे तो विद इन वन वीक आपको अपने फेस के अंदर, अपनी स्किन के अंदर एक अच्छा सा रिजल्ट दिखेगा। आप इसे फॉलो कीजिए एंड अगर आपको जो भी रिजल्ट दिखे तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको इस स्टेप को फॉलो करने के बाद आपकी स्किन के अंदर क्या चेंजेस नज़र आए। और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। आपके सब्सक्राइब करने से मुझे मिलता है मोटिवेशन और like. Thank you for watching, bye bye, take care.